नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त राहुल मेहानी। दोस्तों, आज का हमारा विषय है बात करने का हमारे सामान्य अधिकार और सामान्य जानकारी, जो शायद कई लोगों को पता है और कई लोगों को नहीं पता है। दोस्तों, विषय स्टार्ट करने से पहले, विषय की शुरुआत करने से पहले मैं आप लोग से बोलना चाहता हूँ कि आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। नीचे वीडियो के रेड रंग का सब्सक्राइब लिखा होगा, उसको दबा दीजिए और उसके बगल में घंटी बनी होगी, उसको दबा दीजिए। इससे क्या होगा, मेरी सारी अपकमिंग वीडियो अपडेट्स आपको समय समय पे मिलते रहेंगे। दोस्तों, आइए मुद्दे पे बात करते हैं। पहला पॉइंट कि अगर आप गाड़ी चला रहे हैं और आपके चेकिंग के दौरान, मतलब आपने अल्कोहल लिया हुआ है, चेकिंग के दौरान आपके सौ सौ एम एल ब्लड में 30 मिलीग्राम अगर अल्कोहल पाया जाता है तो आपको बिना वारंट के प्रशासन द्वारा अरेस्ट किया जाएगा, पुलिस द्वारा आपको अरेस्ट किया जाएगा। मोटर वाहन Act 1988 Section 185 एंड 202 में ये लिखा हुआ है दोस्तों। नेक्स्ट आते हैं, पुलिस अफसर एफआईआर लिखने से मना नहीं कर सकते हैं। अगर कोई व्यक्ति एफआईआर लिखवाने जाता है तो प्रशासन द्वारा उसको मना नहीं किया जा सकता है। ये हर व्यक्ति का अधिकार है कि वो दुख मुसीबत पे एफआईआर लिखवा सकता है किसी के भी खिलाफ। दोस्तों, ये लिखा है IPC Section 166A में। दोस्तों, अब आइए थर्ड पॉइंट बात करते हैं कि कोई भी होटल में, चाहे वो फाइव स्टार हो, चाहे टू स्टार हो, चाहे वन स्टार हो, चाहे नॉर्मल होटल हो, उसमें वॉशरूम का यूज़ और वाटरिंग मतलब पानी पीने का यूज़ कोई भी व्यक्ति कर सकता है। मतलब वॉशरूम का इस्तेमाल, बाथरूम का इस्तेमाल और पानी पीने का इस्तेमाल कोई भी व्यक्ति जाके कर सकता है। ये भारतीय सरिउस अधिनियम one eighty seven, eighteen eighty seven में ये लिखा हुआ है दोस्तों। और नेक्स्ट आते हैं कि आ, कोई भी ऑफिसर होता है, प्रशासनिक ऑफिसर, पुलिस ऑफिसर कोई भी रहेगा, वो अगर वर्दी में है या वर्दी में नहीं है, वो आपकी मदद करने से आपको मना नहीं कर सकता। वो ये नहीं बोल सकता कि मैं अभी वर्दी में नहीं हूँ या मेरी ड्यूटी ऑफ हो चुकी है। दोस्तों, ये लिखा है Police Act 1861 में दोस्तों। ठीक, नेक्स्ट आते हैं, कोई भी व्यक्ति, कोई भी गर्भवती महिला को जो कहीं नौकरी कर रही हो, वहाँ का मालिक उसको वहाँ से निकाल नहीं सकता है। ये प्रावधान है दोस्तों। ये लिखा है Maternity benifits Act 1961 में दोस्तों। नेक्स्ट में बहुत इंपॉर्टेंट है ये, आजकल के लड़कों को थोड़ा ध्यान देना पड़ेगा दोस्तों। मोटर वाहन अधिनियम 129 में ये दर्शाया गया है कि हेलमेट बहुत ज़रूरी है दोस्तों। 129 में हेलमेट बहुत ज़रूरी है और मोटर वाहन अधिनियम 128 में ये लिखा है कि बाइक पर सिर्फ दो व्यक्ति बैठेंगे।
ठीक, क्लियर। लेकिन किसी अधिनियम में ये नहीं लिखा है कि प्रशासन द्वारा बाइक की चाबी निकाली जाएगी दोस्तों। प्रशासन द्वारा बाइक की चाबी निकाली जाएगी चेकिंग के दौरान दोस्तों। इसकी आप कंप्लेन भी कर सकते हैं और उसकी कंप्लेन भी कर सकते हैं। जो कांस्टेबल और कोई सिपाही वगैरह कोई भी अगर चाबी निकालेगा आपकी, इसकी कंप्लेंट आप कभी भी कर सकते हैं दोस्तों। अब नेक्स्ट पे आते हैं, गैस सिलेंडर अगर हमारे घर में फट जाता है, कोई दुर्घटना हो जाती है गैस सिलेंडर के द्वारा, तो जान मान की जो हानि होती है उसमें आप क्लेम करके 40 लाख तक का मुआवजा ले सकते हैं। जितने की आपकी हानि हुई है तो उतने तक का आप मुआवजा ले सकते हैं, लेकिन 40 लाख तक का ही मुआवजा। या और नेक्स्ट टॉपिक आते हैं, अगर आपका किसी विषय पे चालान कटा, जैसे डीएल नहीं है आपका चालान कट गया, तो दोबारा चालान नहीं कट सकता, सेम मैटर में दोबारा चालान नहीं कर सकता। ये लिखा है मोटर वाहन संशोधन विधेयक 2016 में लिखा हुआ है दोस्तों। अब नेक्स्ट पे आते हैं, दुकानदार एमआरपी से ज़्यादा का सामान नहीं बेच सकता। जैसे किसी पे एमआरपी लिखा है दस रुपये, तो दुकानदार ग्यारह रुपये का नहीं बेच सकता, लेकिन कस्टमर जो हैं वो एमआरपी से कम मूल्य पे लेने के लिए मांग जरूर कर सकते हैं दोस्तों। ये लिखा है अधिनियम खुदरा मूल्य अधिनियम 2014 में दोस्तों। अब आते हैं कि अगर हम कहीं नौकरी कर रहे हैं, अगर वहाँ का मालिक मुझे सैलरी नहीं दे रहा, मतलब वहाँ से मुझे सैलरी नहीं मिल रही, तो तीन साल के अंदर मैं कंप्लेन कर सकता हूँ। अगर तीन साल के बाद मैं कंप्लेन करता हूँ तो उसके कोई मान्य नहीं है, तीन साल के अंदर मुझे कंप्लेन करनी पड़ेगी। ये लिखा है परिसीमा, परिसीमा अधिनियम 1963 में दोस्तों। अब बात आती है मेट्रो सिटी की। दिल्ली में अगर कोई व्यक्ति किराए पर रह रहा है तो उसको उसका मकान मालिक बिना वो नोटिस दिए उसको वहाँ से निकाल नहीं सकता। ये प्रावधान है दिल्ली किराया, दिल्ली किराया अधिनियम नियंत्रण अधिनियम 1958 धारा 14 के तहत ये लिखा हुआ दोस्तों। दोस्तों ये सब जानकारी थी, जनरल जानकारी, सामान्य जानकारी जो कई लोगों को शायद नहीं पता है दोस्तों। तो अगर आपको किसी विषय पे बात करनी है मुझसे, इसमें से कोई चीज़ें ना समझ में आ रही हों तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं दोस्तों। और अगर आपको लगता है किसी विषय पे मैं वीडियो डालूँ और जानकारी आप लोग को दूँ तो आप मुझे, मुझे विषय लेकर के कमेंट कर सकते हैं दोस्तों। जल्दी सब्सक्राइब करिए मेरे चैनल। जय हिंद, जय भारत। जल्दी मुलाकात होगी दोस्तों। धन्यवाद।